रादे रादे आज मैं आपको गोपाल जी के लिए बहुत ही सुन्दर ड्रेस बनाने सिखाऊंगी जो पिछली वीडियो में चोली बनाने सिखाई थी उसी के उपर गेरा लगाना सिखाऊंगी तो चलिए निक्चे से मैंने ड्रेस को खोल लिया था और अब मैं मल्टी कलर की सीखाऊंगी पहले तो दस नंबर की सिख्फ लाओंगी ले पांच नंबर गोपाल जी बना रहे हुं है लेज्गे मैं ने एक इल्टी और एक सिख्फだから कि हुं से अब मैं एक पंद ऐसे उतारूंगी फिर दो नियुद्टे बनाओंगी पक्ट्य के लिए चार फंदे सिद्धे बनाऊंगी फिर एक फंदा जाली के लिए बढ़ाऊंगी फिर चार फंदे सिद्धे बनाऊंगी फिर एक फंदा जाली के लिए बढ़ाऊंगी इस तरह मैं यह पूरी सलाई कंप्लीट कर लेते हूं फिर आगे दिखाते हूं कैसर डिजाइन डालूंग मैंने इस सलाई में जाली डाल कर कम्प्लिट कर लिया और उल्टी सलाई भी बना ली है और लीजी अब मैं तीसरी सलाई स्टार्ट करूंगी अब मैंने एक फंदा बिना बना उतार कर दो फंदे उल्टे और फिर चार वाइट फिर चार मल्टी कलर के और मल्टी कलर वाड़े चार फंदों को तो मैंने सिदा बनाया और वाइट वाड़ों को उल्टा बनाया लीजी ये चार फंदे वाइट से और चार मल्टी कलर से उतार के मैंने डिजाइन को कमपलिट कर लिया और white में उल्टी सलाई बनाई है और multi color में बिल्कुल सिंपल सिद equally सलाई बनाई है अब मैं इसके उपपर multi color की उनसे बनाऊंगी और अब मैं यह आगे सिद रहाँ सिद बनाूंगी और लीजिए यह दो सलाई complete कर ली हैं और और ने जाली डालने शूरू कर दि चार फंदे बनाए पांच में फंदे पे जाली फिर चार फंदे सिदे बनाए फिर पांच में फंदे पे जाली इस तरह करके मैंने ये सलाई कंपलिट कर ली है सलाई में उतार चुकी हूं और दो सलाई उतार चुकी हूं एक सिदे उल्टी सिदे सलाई में जाली डालनी है और जाली के उपर जाली बनाँंगी सिधसलाई में और उल्टी च्य लाही में लेजिए मैंने उल्टी बनाई है और जाली में लुक्तिन कोई जाली ने जाली ढलनी है अब जाली waking Eu अजक्तिन कर दोंगी लेजी मैंने design को complete कर दिया है वाइट कलर की दो सिलाई उतार ही है एक उल्टी और एक सिदी ज्यादा बडी स्वेटर हो जाती है अगर चार से लाई वाइट की उतारती तो तो चलिये हैं मैं पंदे बंद कर देती हूं फंदों को वैसे सेटीं बंद करना है दो का एक दो का एक ऐसे कर करके मैं फूरी लाइन कंप्लीट कर लेत moi फिर दिखाते हु कितनी कोंल गोपाल जी कि ड्रेस बनकर त्यार हुई है भी से लिजिए यह सब सभीन्मों को मैंने बंद कर दिये हैं दो का एक करके दो का एक करके आखरी में एक पंदा बच्चा एक्स्टा उनको कट करके और इस पंदे में से इसी दागे को निकाला दूँगी और ये गांट लग जाएगी लेजिए गोपाल जी की बहुत ही सुन्दर ड्रेस बनकर तयार हो गई है अब जो मैंने शुरू में जाली डाल ली थी उसमें डोरी लगाऊंगी अगर आपको डोरी नहीं बनानी आती है तो मेरी वीडियो देख सकते हैं मैं वीडियो डाल चुकी हूं डोरी कैसे बनाते हैं सिंपल तरीके से लीजिए डोरी को मैंने कंपलीट कर लिया अब आखरी वाले पंदे पे मैं गाट लगा दूगी उस पंदे में से दागे को निकार लिया और एक्स्टा दागे को कट कर दिया था अब मैं ये ड्रेस में डोरी डाल दूगी लेजिए डोरी मैंने डाल ली है अब इसके दोनों साइड में पंपं लगाऊंगी चोटे-चोटे दोनों कलर की उनको मैं तीन उंगली पे लपेट लूँगी आप चोटा बड़ा पंपं अपने हिसाब से लगा सकते हैं कि अपने हिसाब कि लगा सकतर। लेज़ चैपने हिसाब की अपने हिसाब रहँ है ये लेज़ार पंपने हिसाब रहा रहाँ है अउए्पटास लीजिये मैंने दौनों सी रोपे पंपम लगा दिया है और गोपाल जी की बहुत सुन्दर ड्रेस बनकर तियार हो गई है लीजिये मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको गोपाल जी की ड्रेस और चोली दोनों बनाने सिखा दी है एक बार आप भी जुरूर बनाएं अपने गोपाल जी के लिए गोपाल की ड्रेस के साथ या नई कोई कुर्टी डिजाइन के साथ रादे रादे